हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kamboz sir पर। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और आप लोगों ने Half Yearly exam की जो तैयारी है लगभग लगभग कंप्लीट कर ही ली होगी, क्योंकि मैं आपको पहले भी एक पेपर दे चुका हूं और मैंने आपको कहा था कि उस पेपर से आपके लगभग 70 से 80% क्वेश्चन आपके सेम टू सेम देखने को मिलने वाले हैं। फिर उसके बाद मैंने आपको ये भी कहा था कि टॉप 30 क्वेश्चन भी दूंगा ताकि आपके जो Half Yearly exam है वो बहुत अच्छे से आपकी प्रिपरेशन हो जाए। तो उसी सीरीज में हाफ ईयरली हम Geography की टॉप 30 क्वेश्चंस देखने वाले हैं। इसमें एमसीक्यू भी रहेंगे, आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन भी रहेंगे, लॉन्ग भी रहेंगे, सारे क्वेश्चन हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो ये जो टॉप 30 क्वेश्चंस है इनको आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। और जो आपकी नई ncert बुक है, ठीक है, जो सिलेबस आपका हट चुका उसको छोड़ करके बाकी जितने क्वेश्चन आपके चैप्टर बचते हैं, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन, वो सारे आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मेहनत लगती है ये सब काम करने में, तो थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट आप लोग भी दीजिएगा, क्योंकि देखो आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा है, सिर्फ आपसे इतनी रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर देना। तो देखो पहला प्रश्न आप देख रहे हैं और देखो आपको आ, मैंने कहा है कि अगर आपको कोई भी डाउट हो, कुछ भी आपको पूछना हो तो सिंपली आपने हमें इंस्टा पर मैसेज कर देना है। kamboz sir हमारी आईडी है, जो भी आपको पूछना है, कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा तो आप सिंपली आप Instagram पर जाकर के हमें मैसेज डालिए। लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि पीडीएफ आप कहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहला प्रश्न है देखो इसमें पोलर फ्लाइंग बल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा पृथ्वी का घूर्णन। तो सीधा देखो हम आ, कोशिश करेंगे कि पहले क्वेश्चंस को देखें, फिर आ, अगर लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, तो सिर्फ मैं वहाँ पे आपको क्वेश्चन बता दूंगा, उसका आंसर आप लोग नीचे से देख करके आराम से वीडियो को रोक करके पढ़ लीजिएगा। उसके बाद अगला जो प्रश्न देखना है आपने, हिमालय पर्वत के साथ भारतीय प्लेट की सीमा किस तरह की प्लेट सीमा है, तो इसका आंसर हो जाएगा महाद्वीपीय महाद्वीपीय अभिसरण सीमा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। इसमें आपसे कहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुक्रमिक प्रक्रिया है, तो आंसर हो जाएगा आपका अपरदन। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगले प्रश्न में आपसे कहा गया है जल योजन प्रक्रिया निम्नलिखित पदार्थों में से किस किसे प्रभावित करती है, तो इसका हो जाएगा लवण। फिर मैं मलबा अवधाप को किस श्रेणी में सम्मिलित किया जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा भूस्खलन। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांशीय विस्तार भारत की संपूर्ण भूमि के विस्तार के संदर्भ में प्रासंगिक है, तो गा नंबर हो जाएगा इसका 8 डिग्री 4 मिनट, फिर से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर राष्ट्र, ठीक है। अगला है फिर निम्नलिखित में से कौन सा स्थान अलकनंदा व भगीरथी का संगम स्थल है, तो इसका आंसर हो जाएगा देवप्रयाग। फिर निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में बहती है, तो आंसर हो जाएगा नर्मदा। फिर अगला प्रश्न है भारत के कितने भूभाग पर 75 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा होती है, इसका आंसर हो जाएगा 1/3। अगला प्रश्न बच्चों आपके सामने इसमें कहा है दक्षिण भारत के संदर्भ में कौन सा तथ्य ठीक नहीं है, तो इसका हो जाएगा यह जलवायु विषम पाई जाती है, यहाँ की जो जलवायु है वो क्या है, विषम है। फिर यहाँ से आपके हो जाते हैं स्टार्ट शॉर्ट क्वेश्चन, इसमें है उद्गार की प्रवृत्ति और धरातल पर विकसित आकृतियों के आधार पर ज्वालामुखियों का वर्गीकरण कीजिए और प्रत्येक का संक्षेप में वर्णन कीजिए। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन है।
तो पहले ज्वालामुखी के प्रकार देखो, शिल ज्वालामुखी आपने पढ़ लेना है यहाँ से, फिर है आपका मिश्रित ज्वालामुखी, वो भी आपने यहाँ से पढ़ लेना है, फिर है ज्वालामुखी कुंड, फिर है बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र। ठीक है, ये चारों को आपने पढ़ लेना है यहाँ से। अगला जो प्रश्न आप देख रहे हैं वो है महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के उपरांत की प्रमुख खोज क्या है, जिससे वैज्ञानिकों ने महासागर व महाद्वीपीय वितरण के अध्ययन में पुनः रुचि ली। तो थोड़ा सा आप यहाँ पर दे रखा है कि महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के उपरांत के अध्ययनों ने महासागर व महाद्वीपीय वितरण के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी प्रस्तुत की, जो वेगनार के सिद्धांत के समय उपलब्ध नहीं थी। यद्यपि इन अध्ययनों द्वारा चट्टानों के पूरा चुंबकीय गुण और महासागरीय अध स्थल के विस्तार की संकल्पना सामने आई। फिर है सागरीय अधस्थल परिकल्पना क्या थी, वो आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं अगले पेज पर। इसको आप पूरा डिटेल से देख लीजिएगा ये सर्च कर करके। ठीक है, सागरीय अधस्थल परिकल्पना। अगला प्रश्न है आपके सामने, मैंने कि आपके सामने क्वेश्चन पहुंच जाए, बाकी सॉल्यूशन देखो आपके साथ है ही। अगला प्रश्न है, अपक्षय पृथ्वी पर जैव विविधता के लिए उत्तरदायी है कैसे? ठीक है, तो इसका आंसर आप नीचे देख पा रहे हैं। फिर दूसरा जो अगला प्रश्न है वो है शैल एवं मृदा में अंतर स्पष्ट कीजिए। एक तरफ शैल एक तरफ मृदा है, यहाँ पे तीन पॉइंट ये रहे और बाकी के दो पॉइंट एक पॉइंट ये रहा। ठीक है, इसको आप आराम से वीडियो को रोक करके पढ़ लेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मरुस्थलों में झील कैसे बनती है, वाजदा और प्लाया को समझाइए। तो यहाँ पर आपको दे रखा है वाजदा और प्लाया को पूरा डिफाइन कर रखा है। ऊपर आप प्लाया देख रहे हैं, नीचे आपका वाजदा। अगला प्रश्न है, वायु के अपरदन कार्य द्वारा निर्मित कुछ प्रमुख स्थल रूपों का वर्णन कीजिए। पहला हो जाएगा इसमें सतर्कशिला, और फिर दूसरे नंबर पर है जू जेन, तीसरा है आपका यार्डांग, और उसके बाद नेक्स्ट जो चौथा है वो है इंसेलबर्ग। चित्र आप देख रहे हैं यहाँ पे यार्डांग का, और फिर उसके बाद इंसेन बर्ग है। पांचवा है भूस्तंभ। ठीक है, सभी के डायग्राम आपने यहाँ पर देख लिए, इनको आप आराम से पढ़ लेंगे। अगला प्रश्न है, जलवायु के वर्गीकरण के लिए कोपेन द्वारा किन दो जलवायु चरों का प्रयोग किया जाता है? तो जो दो हैं उनका नाम देख लेते हैं। जलवायु के वर्गीकरण के लिए कोपेन ने आनुभविक पद्धति का सबसे व्यापक उपयोग किया। उनका वर्गीकरण वर्षा एवं तापमान चरों पर आधारित है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हिंद महासागर के शीर्ष पर भारत की केंद्रीय स्थिति किस प्रकार महत्वपूर्ण है, समझाइए। आपको यहाँ पर पूरा स्थिति दे रखी है हिंद महासागर के बारे में, तो इसको आप पढ़ लेंगे आराम से। अगला प्रश्न है, भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है? तो आपको अच्छे से पता है कि उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखो आंसर आपके सामने है, इसको आराम से आप वीडियो रोक करके पढ़ लेंगे। अगला है, और लास्ट में मैं आपको बता दूंगा कि आपको पीडीएफ कहाँ से मिल जाएगी। बच्चों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि देखो काफ़ी मेहनत लगती है कि क्वेश्चन को ढूंढना, पिछले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में से आपको सिलेक्ट करके देना है क्वेश्चन को। चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिएगा। अगला प्रश्न है, क्या भारत को एक से अधिक मानक समय की आवश्यकता है? यदि हाँ तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं? यहाँ पे आप उसको पढ़ लेंगे। अगला प्रश्न है, हिमालय को नवीन वलित पर्वत क्यों कहते हैं? तो यहाँ पर पूरी डिटेल दे रखी है कि कैसे उस तरह का आ, कैसे उसका जन्म हुआ और फिर क्यों कहा जाता है, पूरी डिटेल आपको यहाँ पर दे दी गई है। आ, इसके बाद आपका अगला प्रश्न है।
नदी घाटी में पाए जाने वाले तो नदी घाटी मैदान में पाए जाने वाली महत्वपूर्ण स्थलाकृतियाँ कौन सी हैं, उनका विवरण दीजिए। तो यहाँ पर आपके सामने पूरी डिटेल दे दी गई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसमें आपसे कहा भारतीय मौसम तंत्र को प्रभावित करने वाले तीन महत्वपूर्ण कारक कौन से हैं? यह है वायुदाब और पवनें, जेट वायुधारा और उष्णकटिबंधीय चक्रवात। अगला प्रश्न है, भारत की जलवायु का कृषि तथा उद्योग धंधों आर्थिक जीवन पर प्रभाव स्पष्ट कीजिए। तो जलवायु की कृषि, जलवायु का कृषि पर प्रभाव यहाँ पे आप देख रहे हैं। टोटल आपके सामने कितने पॉइंट है? नौ। ठीक है, नौ के नौ पॉइंट को आपने अच्छे से पढ़ लेना, कोई भी आप पाँच से छः आप अच्छे से याद कर लीजिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, गोखूर झील या धनुषाकार झील किस प्रकार निर्मित होती है? यहाँ पर गोखूर की पूरी डिटेल दे रखी है, ठीक है, और उसके बाद धनुषाकार झील को ही हम गोखूर झील भी कहते हैं, ये आपने ध्यान। और अगला प्रश्न है, मनुष्य के लिए वायुमंडल के महत्व को विभिन्न आधारों पर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, मनुष्य के लिए वायुमंडल का महत्व, तो पृथ्वी पर जीवन का संभव होना, फिर कांच घर जैसा प्रभाव, संचार सुविधा, मानव जीवन की सुरक्षा, मौसम, ठीक है, इन सबको आपने पढ़ लेना है। अगला प्रश्न है, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार भारत में कितने स्पष्ट मौसम पाए जाते हैं? किसी एक मौसम की दशाओं की सविस्तार व्याख्या कीजिए। तो टोटल आपके सामने चार हैं, देखो, ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, फिर दक्षिण पश्चिमी मानसून की ऋतु और मानसून के निवर्तन की ऋतु। तो इन चारों में से किसी आपने डिटेल लिखनी है। यहाँ पर शीत ऋतु की पूरी डिटेल आपको दे दी गई है, इसको आपने आराम से पढ़ लेना है, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, भारत की जलवायु का कृषि तथा उद्योग धंधों धंधों आर्थिक उद्योग धंधों तथा आर्थिक जीवन पर प्रभाव स्पष्ट कीजिए। जलवायु का कृषि का कृषि पर प्रभाव वो तो हमने पीछे भी देख लिया था, तो सेम फिर उसके बाद आ जाएगा उद्योग धंधों आर्थिक जीवन पर प्रभाव, वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय वनों का वर्गीकरण कीजिए तथा इनकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो देख लेते हैं, देखो पहले तो आप देख लेंगे भारतीय वनों का वर्गीकरण एवं विशेषताएं। तो पहला तो हो गया आपने आपका इसमें उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। दूसरे नंबर पर आपको देखने को मिलते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, फिर है कांटेदार वन, पर्वतीय वन, फिर ज्वारीय या मैंग्रोव वन। ठीक है, यहाँ पे आपने पांच देख लिए हैं और मैंग्रोव वन को सुंदर वन भी कहते हैं। आ, उसके बाद फिर अगला है आपका क्वेश्चन जो है, इसमें क्या भारत में नदियों को आपस में जोड़ने के सामाजिक आर्थिक लाभ क्या है? तो इसका आंसर आप यहाँ से पढ़ लेंगे। फिर लघु उत्तरीय प्रश्न जो आपका देख रहे हैं, अब केंद्रीय और अभिकेंद्रीय अपवाह प्रारूप के बीच में हमने अंतर बताना है, तो इन दोनों के बीच में अंतर आपको यहाँ पर दे रखा है, आपने इसको स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर वीडियो को रोक करके पूरा पढ़ लेना चाहिए। अगला प्रश्न है, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति के क्या कारण है, भारतीय कृषि पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? तो यहाँ पर आपका पूरा डिटेल में दे रखा है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति कैसे हुई और इसका प्रभाव।
आपको प्रभाव पॉइंट वाइज दे रखे हैं, टोटल आप देख रहे हैं इसमें आपको दे दिए गए हैं आठ पॉइंट, ठीक है। इन आठों में से कोई भी आपने चार से पाँच पॉइंट याद कर लेने हैं। नेक्स्ट है आपका, आ, इसमें कहा है कि ये मैप में आपको दिखाना है अरावली व महादेव की पहाड़ियाँ इंपॉर्टेंट है, थार का मरुस्थल तथा दोमट मिट्टी क्षेत्र, कोलकाता देहरादून आपको दिखाना है इस चिन्ह से, गोदावरी व स्वर्ण रेखा आपने इस चिन्ह से दिखाना है, फिर भारत के दो औद्योगिक क्षेत्र नाम भी लिखने हैं। तो मैप आएगा आपका भरने के लिए, उसमें जैसे अरावली व महादेव की पहाड़ियाँ दिखानी तो आपको पता होना चाहिए अरावली की पहाड़ियाँ कहाँ पर है और जहाँ पर भी है उसको आपने इस चिन्ह से दिखा देना है, ठीक है। आ, चलते हैं नेक्स्ट। देखो यहाँ पर आपको सभी के आंसर भी लगभग लगभग दे रखे हैं। आंसर क्या, ये सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको आपने अच्छे से देख लेना है, ठीक है। ये आपके मैप के क्वेश्चन है। तो इसी के साथ बच्चों आपके जितने टॉप 30 क्वेश्चंस थे वो आपने यहाँ पर देख लिए हैं। इन क्वेश्चंस को अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं, प्लस जो मैंने आपको एक क्वेश्चन पेपर पहले प्रोवाइड कराया, अगर आप उसको भी अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आपके Half Yearly exam में देखने को मिलेंगे। तो सभी को शुभकामनाएं हैं, अच्छे से दीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन छोड़ करके नहीं आना पेपर में। तो मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के साथ। Thank you so much watching for this video. और एक चीज़, अगर आपको ये पीडीएफ के फॉर्म में चाहिए, सिंपल आपने हमारी वेबसाइट पर चले जाना है kamboz sir डॉट कॉम, और उसके बाद हाफ ईयरली सिलेक्ट कर लेना है, Half Yearly question पेपर। वहाँ पर आपको ये टॉप ये टॉप 30 क्वेश्चंस की पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching for this video.